नमस्कार दोस्तों आज हमारे बहुत ही बड़ी है सुनिता में विजली बाग के अंदर जॉब करती हैं सुनिता में विजली बाग के अंदर सीनियर इंजिनियर पत पर इस समय जॉब कर रही है सुनिता मेम का कहना है कि वे अपने जॉब के चलते घर के कोई काम नहीं कर पाती इसलिए उन्हें महनती और इमानदा नौकर के आवशकता है सुनिता मेम ने हम से कहा था कि मुझे एक महनती और इमानदा नौकर के हावशकता है जो मेरे साथ इस जॉब पर लंबे समय तक काम करे ऐसा नहों कुछ महीने करे और जॉब ठोड़के चला जाए और साथ ही जो घर के और बाहर के सबी कामों को कर सके चाहे घर के अंदर होने वाले चोटे मोटे काम हो या फिर मार्केट से बाजार से जो भी सामर लाना हो वे सारे कामों की दिम्मेदारी उसके उपर होगी दोस्तो मैमक्स को आगे ये कहना है उसको घर के लोगों के साथ भी बाहर जाना पड़ेगा जहां पर वे उनकी हर चीज का खयाल रकना उनके सामान का खयाल रखना उनें जिस चीज के आफरश कहँता हूं वे ला के देना और किसी भी चीज के शिकायत का अफसर ना देना दोस्तो अगर आप सुनीता मैं केहा पर जॉब करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखें क्योंकि मैं सुनीता मैं का नंबर भी दूँगा कैसे आवे दिन करेंगे उसका सही तरीका भी बताऊंगा और भी जॉब से जुड़ी जानकारिया उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो लाइक ना कियो तो लाइक कर दे और नीचे देंगे लाटमट को दबा कर चैनल को सब्काई कर ले और इसके बाद गंटी को दबा दे और दोस्तो यदि जॉब से जुड़ा आपको कोई भी सवाल है तो आप हमें इंस्ट्रागराम पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं दोस्तो बात करें इसमें जॉब लोकेशन की तो ये जान लेना बहुत जरूरी होती है अक्सर कुछ लोग उस लोकेशन पर काम नहीं करना चाहते फिर भी आवेदन करते हैं और कॉल करते हैं तो दोस्तो ये जॉब उदेपुर राजिस्थान के लिए निकाली गई है दोस्तो बात करें इसमें जॉब डेटिड इंफोर्मेशन जॉब से जरूरी जान करें जो आवेदन से पहले आपको पता होनी चाहिए तो आप फिजिकली फिट होने चाहिए कोई बीमारी कोई शारीरी के दोश नहीं हो आयू सीमा 18-50 वश्ट की बीच में होनी चाहिए एक्सपिरियंस कोई नहीं चाहिए चाहे आप फ्रेशर है या एक्सपिरियंस वाली इससे कोई वर्क नहीं पड़ता सभी काम आपको समय से करने है और किसी काम में लापरवाही नहीं करने सिर्फ वही व्यक्ति इस जॉब के लिए आवेदन करें बात करें फैसिलिटी जूरिंग जॉब जॉब पे मिलने वाली क्याक्य सुबधाई रहेंगी तो दोस्तों सबसे अच्छी बात क्या है जैसे भी आप जॉइन करेंगे आपको एक मोटर साइकल देती जाए कि बाहर के कामों के लिए पैदल आना जाना बिल्कुल नहीं पड़ेगा रहने के लिए आपको जो रूम मिलेगा उसमें एसी लगा होगा और एक टीवी लगा होगा और वही पर ही आपको तीनो टाइम का सुबा शाम और रात तीनो टाइम का खाना मिलेगा और सबसे अच्छी बात दोस्तों यह है कि इस जॉब पे काम के दोरान बीमार होने पर या दुर गटना जैसे चोड फैंट कुछ लग जाती है तो उसमें आपकी सैलरी नहीं कटेगी जितने दिन बे आप बीमार रहेंगे और साथ ही जितने भी लाट्च का आपका खर्चा होगा सारा आपका मेमदारस उठाया जाएगा आपको किसी चीज़ की कोई दिकत नहीं होगी बात करें इसमें सैलरी पैकेज का तो दोस्तों इस पोस्ट में महीने के 43,700 रुपर महीना की सैलरी मिलेगी जो कि सीधे पाच तरीकों आपके बैंक अगाउट में आ जाएगे दोस्तों मेम का कहने के चाहें आप पढ़े लिके हैं अनपढ़ है गोरे काले या कुछ भी है उन्हें इस चीज़ से कोई मतलब नहीं क्योंकि उन्हें लिख्याई पढ़ाई या फाइलों का कोई काम नहीं कराना होने सिर्फ अपने घर के काम कराने जो आपको समय से और अच्छे से करने है आपके पास एक पहचान पत्र होना बहुत जरूरी है और दोस्तों बात करें इसमें एप्लिकेशन फीज कि तो आविदन शुल्क बिल्कुल कुछ भी नहीं है बिल्कुल फिरी है कोई भी आविदन कर सकता है बिल्कुल स्रीव बात करें इसमें सेलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से आपका इंट्रिव्य होगा तो दोस्तों एक राउंड का इंट्रिव्य होगा मैम द्वारा जिसमें सिर्फ जॉब से जुड़ी बात है पूछी जाएंगे लास्ट डेट ओफ अपलाई की अंतिप्तिति क्या है तो दोस्तों जितनी जल्दी हो सके आप अपना आविदन कर सकते हैं दोस्तों आविदन करने का सही तरीका है कि वीडियो के डिक्शन में जाएंगे वहां पर आपको मैम का नंबर भी मिलेगा जिन से आप बात भी कर सकते हैं जॉब से जुड़िया वहीं पर ही एक जॉब का फॉर्म होगा जिसे आपको हमें भरके भीजना है और आपकी जॉब लगेगे